लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भीए बालाजी वेलफेर असोसियेशन ने आज मकर संक्रांती के अवसर पर गरीबों और जरत मंदों के बीच खाद्यान और कपडों का वित्रण किया इस दोरान कलंबुली पनवेल खारगर समित कई इलाकों में जाकर एसोसियेशन के काद्यकरताओं ने मदद का हाथ बढ़ाया देखे चल किया मकर संक्रांती परव के अवसर पर बालाजी वेलफेर असोसियेशन ने नवी मुंबाई पनवेल शेत्र के कई ठिकानों पर गरीबों और जरुरत मंदों में खाद्यान एवं कपडों का वित्रण किया एसोसियेशन के स्वयम सेवकों ने कलंबुली सरकल पर रहने वाले बेघर लोगों को खाद्यान समगरी बाटी वही कामोटे और खारगर में भी जरुरत मंद नागरी को तक मदद का हाथ बढ़ाते हुए खाद्यान एवं वस्त्रबाटे संस्ता के अध्यक्ष मंजु गौतम और संजे सिना ने बताया कि परवत एहवार पर गरीब और जरुरत मंद भी खुशाल रहे इसके लिए बाला जी असोसियेशन मदद अभ्यान चला रहा है आईए सुनाते हैं उन्होंने और क्या कुछ कहा स्री बाला जी वेलफियर एशोसियेशन आज मकरशंकरान्ती के उपलक्ष में हम लोगों ने अन्यदान और वस्त्रदान करने का सोचा था तो वो हमारा भी हो गया है जो थोड़ा बहुत रहे गया है वो हम लोग और भी देखते हैं कहां पे हैं उस लोग जो रहेंगे उनक करते रहेंगे हम तो पीछे नहीं हटेंगे और लोगों को आगे लेकर आएंगे जितना लोग जुड़ेंगे इतना ही अच्छा रहेगा सब कर शंकरान्ती के शुबावसर पर हमारी एस्सेशन बाला जी वेलफियर एस्सेशन की तरफ से जितने भी यह गरीब लोग यहां पर हैं इन लोगों को थोड़ा सा खाना और टी शेट्स वगरा का डिस्टिबूशन किया गया है और इस तरीके से हम लोगों के यह कारेकरम जैसे चालू हुए हैं तो हर वीक हम लोग अब करते रहेंगे एक साल होगे हमको यह करते हुए और एक साल का जब यह हमारी वर्ष में करने वाले हैं मैसे देना चाहते हैं कि इस तरीके की संस्था से लोग जुड़े हैं ज्यादा से ज्यादा और यह रेस्पोंसिबिल्टी खाली गौर्मेंट की नहीं है हम लोगों की भी रेस्पोंसिबिलिटी है कि जो इस पेंडिमिक में जिनको खाना नहीं मिला है जि झाल